आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है आंसर ट्रू और फॉल्स। क्वेश्चन हमसे बोल रहा है sound tends to travel fastest in higher density media. क्या यह बात सही है? तो यस, ये बात बिल्कुल सही है, दिस इज ट्रू। ठीक है, इस चीज को हम लोग पहले तो एक बार लाइव एग्जांपल से समझते हैं कि ऐसा होता है क्या। हाँ बिल्कुल, देखो हमारे पास साउंड में अगर मैं बात करता हूँ सॉलिड्स की, ठीक है, और फिर मैं बात करता हूँ velocity of sound in liquids, और फिर मैं बात करता हूँ velocity of sound in gases, और इन तीनों के बीच में अगर रिलेशन लगाने को बोलूँ ना तो सॉलिड्स में सबसे तेज होता है साउंड की स्पीड, फिर उसके बाद लिक्विड्स में, और सबसे स्लो होती है गैसेस में। ठीक है, एक जनरल एग्जांपल देना चाहूँ तो गैसेस में अगर एयर में से ही मैं बात करता हूँ तो ऑलमोस्ट 330 मीटर पर सेकंड की स्पीड होती है साउंड के ट्रेवल करने की। लिक्विड्स में अगर मैं वाटर की बात करता हूँ तो उसमें नियरली 1500 मीटर पर सेकंड, देख रहे हो ऑलमोस्ट 5 टाइम्स हो गया। और अगर मैं सॉलिड्स की बात करता हूँ तो इसमें तो ऑलमोस्ट 5000 मीटर पर सेकंड जो कि स्टील में हमें देखने को मिलती है। तो आप देख सकते हो क्लियरली जितना ज़्यादा डेंस हमारा मीडिया है, मीडियम है, देखो हायर डेंसिटी का मतलब क्या है, जिसमें जितनी ज़्यादा डेंसिटी है, सबसे ज़्यादा डेंसिटी इन तीनों में से किसमें है? ऑब्वियसली सॉलिड सबसे ज़्यादा डेंस है, इसीलिए इसमें वेलोसिटी सबसे ज़्यादा है। इससे कम डेंस होता है लिक्विड तो उसमें वेलोसिटी इससे कम है, और सबसे कम डेंस होता है गैसेस तो उसमें वेलोसिटी थोड़ी और कम है। इनफैक्ट इससे भी कम होता है वैक्यूम, है ना। वैक्यूम में वेलोसिटी जीरो होती है क्योंकि यहाँ पे डेंसिटी जीरो है, यहाँ पे तो मास ही नहीं है ना, तो मास ही नहीं है तो डेंसिटी कहाँ ही होगी, तो यहाँ पे जीरो स्पीड है क्योंकि साउंड ट्रेवल ही नहीं कर सकता। तो यस, ये बात हर जगह अप्लाई हो रही है और हम लोगों ने लाइव एग्जांपल के साथ भी देख लिया, रियल वैल्यूज के साथ भी इसको देख लिया। आई होप अभी क्वेश्चन सबको समझ में आ गया होगा। ओके।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।